Hi friends, very good morning. Morning update में आप लोगों को है स्वागत। गाइस, कल का मार्केट का सिचुएशन जो था वो बहुत अच्छा था, बहुत ज़्यादा ख़राब नहीं था कि हमने 25,000 के ऊपर मार्केट को क्लोजिंग कराया था। ओके, और बट यहाँ पे एक दोजी कैंडल का इशारा हमारे को मिला था, राइट। लेकिन यहाँ पे अगर बात करें कि मार्केट का हैवी वेटेज के ऊपर जो रिलायंस, जो एच डी एफ सी बैंक, जो निफ्टी आईटी, तो रिलायंस एंड एचडीएफसी बैंक की तरफ से हमें एक अच्छा बुलिश कैंडल दिखने के लिए मिल रहा था, एक सपोर्टिंग कैंडल दिखने के लिए मिल रहा था। और ऑयल एंड गैस सेक्टर की बात करें तो ये भी न्यूट्रल जोन पे घूम रहा था। तो ऐसी सिचुएशन पे आज इतनी बड़ी क्रैश, इतनी बड़ी क्रैक का तो एक्सपेक्टेशन नहीं था, बट ग्लोबल मार्केट के कारण मार्केट में एक गैप डाउन सिनारीज बन रहा है। देखो, आप लोग एफ I S D S का डेटा देखते हो, मैं कभी हमेशा बोलता हूँ कि एफ I S D S का डेटा मैं इतनी ज़्यादा नहीं देखता हूँ, ठीक है, क्योंकि ये कल का डेटा है, ये आज क्या होगा आप नहीं बता सकते हो, राइट। तो ये बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता है, मैं ये समझता हूँ। ओके, तो कल का सेशन पे एफ I S ने बाइंग किया है, डी I S ने हल्की सी सेलिंग किया है। तो आज आप कैसे पता चलेगा कि एफ I S ने मार्केट इस तरीके से गिर जाएगा। ओके, चलो कुछ हद तक हमें ऑप्शन चेन से पता चलता है। तो ऑप्शन चेन में हमें क्या दिखा रहा है, देखो कि 25,000 के ऊपर कॉल सेलिंग ज़्यादा था, यानी कि मार्केट 25,000 से नीचे ओपन होने वाला है, ऐसे कुछ एजम्पशन हम लगा सकते हैं। चलिए, तो मेनली मॉर्निंग अपडेट वीडियोस का जो खास बात है वो क्या है, हमें सीईपी के ऊपर एनालिसिस लगाना, ठीक है। तो मैं यहाँ पे सीईपी के ऊपर एनालिसिस लगाऊंगा और निफ्टी का, बैंक निफ्टी का, सेंसेक्स का इमीडिएटली अभी से अभी मैं बताऊंगा, आप इसे नोट कर लीजिए। और अगर आपको ये एक्यूरेसी सही लगता है तभी जाके हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं। मैं कभी नहीं कहता हूँ सबसे पहले हमारे चैनल को Subscribe करें, है ना, कभी बोलता हूँ क्या, जिन लोग रहते हैं उन लोग बताना। तो चलो शॉर्टली हम समझ लेते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी, सेंसेक्स। लेकिन एक बात मैं जरूर बताना चाहूंगा, सेंसेक्स में वही लोग ट्रेड करेंगे जो रिक्सी ट्रेडर्स है। निफ्टी में थोड़ा सा सेफ ट्रेडर्स काम कर सकते हो, अदरवाइज देखो ऑप्शन ट्रेडिंग में ट्रेड करना मीन सब रिक्सी ट्रेडर्स है, है कि नहीं सर? ओके, चलिए, तो यहाँ पे ग्लोबल मार्केट से कुछ नेगेटिव न्यूज़ आ रहा है, जिसके चलते ग्लोबल मार्केट जो हम देख पा रहे हैं अभी देखो, डाउ जोन 263 पॉइंट डाउन है, S and P 570 point, gift Nifty 245 point down है, यानी कि 24,800 पे बिलोंग करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके चलते इंडियन मार्केट गैप डाउन तो हो ही रहा है। देखो मेरे ख्याल से 150 पॉइंट से ऊपर गैप डाउन तो होना है, ठीक है। अब ऐसे सिचुएशन पे हम क्या कर सकते हैं, तो सबसे पहली बात, जब इतनी बड़ी गैप डाउन होता है तो मार्केट सपोर्ट ढूंढता है। तो सपोर्ट कहाँ मिलेगा आपको, तो ये sarkar traders का TELEGRAM CHANNEL है, sarkar traders at the rate Kaushik, बार बार बता रहा हूँ, sarkar traders at the rate Kaushik यही मेरा ओरिजिनल चैनल है, बाकी सब sarkar traders के नाम पे फेक चैनल है, ठीक है, तो उनसे बच के रहिएगा। यहाँ पे बहुत क्लियरली कुछ लिखा है और यहाँ पे सपोर्ट दिया है। तो 24,890, सॉरी 890 ये आज का सपोर्ट रहेगा। अगर इस सपोर्ट से देखो ऐसे ओपन गया, इस सपोर्ट को ब्रेक किया और फिर से इससे नीचे जाने की कोशिश किया तो बहुत ज़्यादा गिरावट आएगा, बट मुझे नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा गिरावट आएगा। यहीं पे कोई ना कोई सपोर्ट लेके मार्केट ऊपर आ सकता है, ऐसे मेरा एक्सपेक्टेशन है। देखो एक्सपेक्टेशन रॉन्ग भी हो सकता है, तो हमें मार्केट ओपन होने के बाद ही वो डिसाइड करना है कि होगा क्या, ठीक है। यहाँ पे हम देखो क्लियरली लेवल बताया था कि आज का रेजिस्टेंस ये है, आज का सपोर्ट ये है, तो इससे हमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। मिलता है कि नहीं सर? प्लीज़, अगर आपके लिए मैं इतनी लंबी वीडियो बना रहा हूँ, इतने एनालिसिस कर रहा हूँ, तो इतनी कमेंट कर दो कि हाँ ये आपको हेल्प मिलता है कि नहीं। और जिन लोग इस चैनल से लेफ्ट हो रहे हैं, बाय the way शायद मेरा सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है, ऑटोमेटिकली लेफ्ट हो रहे हैं, तो प्लीज़ मुझे इन्फॉर्म करके जाना। देखो हमारे तरफ से आपको इन्फॉर्म भी चला जाता है कभी कभी। चलिए जल्दी से चलते हैं हम सीईपी के एनालिसिस के ऊपर। तो यहाँ पे आ, हम बात कर रहे हैं 24,900 का सी के ऊपर और 900 का पी के ऊपर, ठीक है। 900 सी जो हम देख पा रहे हैं इसका सपोर्टिंग पॉइंट आ जाएगा 150, ठीक है सर, 150, 150, 150, हाँ एक 150 सपोर्ट है। और अगर लास्ट बात किया जाए तो 130। देखो इस जोन से अगर ये पॉजिटिव आता है तो आप 150 के ऊपर बाइंग पोजीशन बना सकते हो। और फर्स्टली मेरा 170 से 75 का टारगेट रहेगा। 175 के ऊपर अगर स्टेबल करेगा तो धीरे धीरे ये सुधर जाएगा। ओके, पुट साइड के लिए क्या करें सर? देखो ओपनिंग को छोड़ देना, ओपनिंग क्या हो रहा है उसको इग्नोर कर देना, और उसके बाद जो काम आपको करना होगा, उसके बाद जो काम आपको करना होगा, मैं देख रहा हूँ कि 150, 150, हाँ देखो 130 और 150 इस जोन के बीच में अगर रह गया कुछ मत करो खास करके। हाँ यहाँ पे थोड़ा सा मिल जाए, थोड़ी सी आपको बाउंस बैक मिलता है, आप एंट्री ले सकते हो इसके नीचे का स्टॉप लॉस लगा के। अदरवाइज 150 के ऊपर अगर स्टेबल हो गया तो फिर ये क्या होगा, ये जोन को ब्रेक करके हमें 15 20 25 पॉइंट का टारगेट यहाँ से मिल सकता है। और बहुत क्लियरली हर बार मैं आपको समझाता हूँ, कभी भी अगर डाउन में आ रहा है तो एक ग्रीन कैंडल, एक ग्रीन कैंडल जरूर बनने देना। और बिल्कुल लास्ट डाउन जहां पे आपको सपोर्ट मिलेगा, आप सपोर्ट क्या चीज का मिलेगा ये आपको समझना है। देखो MORNING UPDATE वीडियो में इतनी ज़्यादा डीपली बताना पॉसिबल नहीं होता है। तो चलिए टेंथ अगस्त का जो क्लासेस आ रहा है, फिफ्टींथ अगस्त का जो ऑफरिंग क्लासेस आ रहा है, इस सब में हम बहुत ज़्यादा डिटेल्स बताने वाले हैं। फिफ्टीन अगस्त का ऑफरिंग क्लास है, fifteen days online, fifteen days live market, fifteen days fees recovery plan, बहुत कुछ है। तो जानने के लिए आप नीचे जो नंबर ब्लिंकिंग हो रहा है इसमें आप व्हाट्सअप या कॉल कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए गाइस, तो इसका कॉल एंड पुट का क्लियर हो गया। अब मैं शॉर्टली चला जाऊं बैंक निफ्टी के ऊपर कि बैंक निफ्टी के ऊपर मेरा कहां पे क्या दिख रहा है। तो देखिए बैंक निफ्टी के ऊपर हमने ध्यान दे रहे हैं 51,200 का कॉल के ऊपर, जिसका सपोर्टिंग, जिसका सपोर्टिंग, जिसका सपोर्टिंग 360 से लेके और 360 से लेके 400 के बीच में कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बन रहा है, बनेगा इसमें। और अगर ये सपोर्ट बना के बाउंस बैक आ रहा है तो शायद यहाँ पे मुझे एंट्री पॉइंट हो सकता है, ठीक है। यहाँ पे मुझे एंट्री पॉइंट हो सकता है। क्लियरली देख लीजिए कि क्या बता रहा हूँ, कहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। अगर ये बनेगा तभी आपने काम करना है, नहीं तो नहीं करना है, ठीक है। देखो ये अगर अपनाओगे रणनीति, डेफिनेटली आप प्रॉफिटेबल रहोगे, देख लेना आप, ठीक है।
देख लेना क्या गाना है, ये गाना याद आ जाता है। चलो ठीक है। और इक्यावन हज़ार दो सौ का पुट, इक्यावन हज़ार दो सौ का पुट, इसमें क्या करेंगे, कब करेंगे? देखो मिनिमम, मिनिमम मुझे ये ना तीन सौ पचास के ऊपर अगर बिलोंग होगा तो शायद इस लेवल के ऊपर मुझे एक चार सौ तक का से चार सौ पच्चीस तक का एक हाई मिल सकता है। बट ऐसे हाई पे ओपन होने के बाद थोड़ा डर लग जाता है, तो मैं ज़्यादातर फोकस किस में कर रहा हूँ, कॉल साइड में, ठीक है। ज़्यादातर फोकस मैं कॉल साइड में कर रहा हूँ। देखो कॉल साइड तभी आपको पुट साइड एक्टिव होगा। जो मैं सपोर्टिंग लेवल निफ्टी का बताया वो सपोर्टिंग लेवल को ब्रेक हो गया, ठीक है। सेकंड सपोर्ट जो है उसे ब्रेक करके स्टेबल करेगा तो ये पुट साइड एक्टिव हो जाएगा, ठीक है सर, इसे ध्यान रखना। तो इस पुट के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल थ्री हंड्रेड के ऊपर स्टेबल होना होगा, चलना होगा। फॉर बहुत अच्छी बात होगा कि इसमें धीरे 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 चलते चलते अगर थ्री फिफ्टी के ऊपर चलना शुरू किया, ठीक है। लास्ट आता हूँ सेंसेक्स। तो सेंसेक्स हाई वॉलेटाइल रहेगा। आपने देखे होंगे पिछले दो वीक से, पिछले दो बार वीकली एक्सपायरी में दिन बीएसई का कुछ प्रॉब्लम आया था जिसकी वजह से लोग स्क्वायर अप नहीं कर पाए। तो ये बहुत बड़ा कमी होता है बीएसई एक्सचेंज का, तो सावधान रहिएगा इस चीज़ को लेके। तो मैं इक्यावन इक्यासी हज़ार चार सौ, eighty one thousand four hundred, ये जो कॉल है, इस कॉल का मैं एक लेवल आपको बता के जा रहा हूँ। आई थिंक आपको बहुत अच्छा काम करेगा। दो सौ पचास, दो सौ पचास से लेकर दो सौ पच्चीस, ये एक लेवल है जहां पे आके अगर मार्केट थोड़ा सा सपोर्ट लिया तो सडनली आप यहाँ पे बाइंग करोगे ऑन एट्टी या ऑन नाइन्टी का स्टॉप लॉस के साथ, ठीक है। यहाँ पे आके सडनली थोड़ा सा अगर ऐसे किया ना ग्रीन कैंडल, तो इसके जोन के ऊपर आप बाइंग करोगे सडनली आपको हंड्रेड पॉइंट, ठीक है, सडनली हंड्रेड पॉइंट। चलो, और आ, पुट साइड में जाएंगे कि नहीं, तो सेंसेक्स का पुट साइड में देखो बैंक निफ्टी जैसे बना रहा है, तो इसमें मुझे बहुत अच्छा एक सिनेरियो आ रहा है कि ऑन एट्टी के ऊपर, ऑन एट्टी के ऊपर, ऑन एट्टी के ऊपर अगर एक चांसेस मिल जाता है तो शायद यहाँ से आपको मिनिमम टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का एक धक्का, एक फ्लासनेस मरेगा ये। और उसके बाद अगर टू हंड्रेड, देखो और एक लेवल जाता है इसमें जो कि टू एट्टी, टू फिफ्टी से टू एट्टी के ऊपर चला जाएगा, तो ये आपको थ्री फिफ्टी से ले थ्री फिफ्टी एक जोन जाएगा, थ्री फिफ्टी में रुकेगा, थ्री फिफ्टी में रुकेगा और थ्री फिफ्टी के बाद फिर ये फोर हंड्रेड, ठीक है। समझ में आ गया sir? Put and call side clearly लिख लो, इस जोन को लिख लो, शांत होकर बैठो, आप किसी एक चीज में फोकस करो। देखना मैं तीनों सेगमेंट में बताया, तीनों सेगमेंट में टारगेट होगा, तीनों सेगमेंट में टारगेट होगा। और मार्केट ओपन होने से पहले सीपी के ऊपर ऐसे एनालिसिस आई होप कि किसी वीडियो में नहीं बताता होगा।